हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. So guys, my name is Zara. आज की वीडियो का टॉपिक आपको थंबनेल से पता चल चुका होगा। Betnovate N cream को बहुत सारे लोग Whitening पर्पस के लिए यूज़ करते हैं। क्या इसे Whitening पर्पस के लिए यूज़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? वैसे मेडिकल ने इसको किस लिए ईजाद किया था ये जानना बहुत सारे लोगों के लिए ज़रूरी है, क्योंकि बहुत सारे लोग तो जानते ही नहीं है कि असल में इसका एक्चुअल में काम क्या है और मेडिकल ने इसको बनाया क्यों था। अच्छा गाइस, हाँ, जैसे कि पाकिस्तान और इंडिया में बहुत सारे लोगों को ये गुमान है कि इसको skin whitening क्रीम्स में यूज़ किया जाता है और इससे स्किन बहुत बहुत अच्छी हो जाती है। अगरचे आप जानना चाहते हो ये किस पर्पस के लिए यूज़ की जाती है, Whitening पर्पस है या नहीं और मेडिकल पर्पस इसका क्या है, बहुत सारे लोग तो ये जानते ही नहीं है कि एक्चुअल में इसको यूज़ किस लिए किया जाता है। तो आज की वीडियो ना आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। अगरचे आप यूज़ कर रहे हो इसे skin whitening के लिए या फिर मेडिकल पर्पस के लिए, तो आपके लिए ये वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाली है। और गाइस, बहुत सारे लोगों का मेरे पास एक सवाल था, डर्मोवेट क्रीम के ऊपर रिव्यू करें, जो कि मैं ऑलरेडी कर चुकी हूँ। डर्मोवेट क्रीम का रिव्यू चैनल के ऊपर मौजूद है, अगर आपको नहीं मिल रहा है तो मैं आई बटन लगा रही हूँ आपकी आसानी के लिए, वहां से आप चेकआउट कर सकते हो, नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स जाते जाते चेकआउट कर लेना, या फुर्सत में आपको टाइम मिले तो देख लीजिएगा, मैं लिंक डाल दूंगी। बात करते हैं Betnovate N cream की। अच्छा गाइस, Betnovate N cream के अंदर जो इंग्रेडिएंट यूज किया जाता है वो होता है बीटामेथासोन। ये वाहिद ऐसा इंग्रेडिएंट है जो कि केमिकल के हवाले से इसके अंदर मौजूद है और इसके इसके नुकसानात होते हैं। बहुत सारे लोगों को लगता है कि जो मेडिकेटेड क्रीम्स होती हैं वो नुकसानात वाली नहीं होती हैं, डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब करते हैं, आप आराम से लगा सकते हो। अगर से आपको डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब किया है, आपका कोई भी प्रॉब्लम देखकर, चाहे आपको एक्जिमा की प्रॉब्लम हो, साइरोसिस की प्रॉब्लम हो, या फिर आपको जल गई हो आपकी स्किन, रैश हो गया हो, स्वेलिंग हो गई हो, रेडनेस वगैरह, जो भी आपको प्रॉब्लम होती है, अगर आपको डॉक्टर प्रिस्क्राइब कर रहे हैं ना, तो आप इस क्रीम को यूज़ कर सकते हो। और दूसरी बात मैं आपको बताऊं, बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि इस क्रीम को hand whitening फॉर्मूले के लिए बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। डर्मोवेट, क्लोबोवेट और इस क्रीम को Betnovate N को मिलाकर बहुत सारे लोग हैंड के लिए फॉर्मूला बनाते हैं। और कुछ लोग क्या करते हैं, skin whitening क्रीम्स उठाते हैं, जो कि पाकिस्तानी क्रीम्स बहुत मशहूर हैं, skin whitening क्रीम्स, जिसके ऊपर मैं ऑलरेडी उतनी सारे रिव्यू कर चुकी हूँ। अगर नहीं देखिए ना तो एक बार चैनल जाके चेकआउट कर लेना, आपको बहुत सारी वीडियोस मिल सकती हैं, हो सकता है आपके लिए कोई भी काम आ जाए। अच्छा गाइस, अब बात करते हैं यहाँ पर कि लोग क्या करते हैं, फेस Whitening formula बनाते हैं, skin whitening cream ऐड करके उसके अंदर इसको मिला देते हैं और फिर वो फेस पे लगाते हैं। बहुत सारे सवालात मेरे पास आते हैं कि फार्मूला क्रीम से स्किन खराब हो गई है, ऐसा क्या यूज करें कि रिपेयर हो जाए। आप कोई फार्मूला क्रीम बनाते हो, आप फार्मूला क्रीम के अंदर अगर जो मेडिकल क्रीम यूज कर रहे हो तो वो आपकी एक गलती है, क्योंकि मेडिकल क्रीम ही आपकी स्किन को खराब करती है। अगर जो वो आपकी स्किन रिपेयर कर रही है तो उसका मतलब ये नहीं कि वो आपकी स्किन को गोरा चिट्टा अंडा कर देगी। बेशक उसके लगाने से आपकी स्किन बहुत अच्छी फेयर लाइटन और क्लियर हो जाती है, एक्नी फ्री, पिंपल्स फ्री हो जाती है, पिगमेंटेशन फ्री हो जाती है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि मेडिकल ने वो Whitening पर्पस के लिए निकाला है। तो I think उसके ऊपर सबसे ऊपर टॉप पे ही लिखा हुआ होता है skin whitening cream, फिर आगे Betnovate N लिख देते। तो गाइस ऐसा नहीं है, इसको Whitening पर्पस के लिए यूज नहीं किया जाता। मेडिकल क्रीम्स आपको आपके प्रॉब्लम का सोल्यूशन देती है। मेडिकल अगर पिंपल्स एक्नी के लिए कोई प्रोडक्ट बना रही है, कोई क्रीम बना रही है, तो वो मेडिकल हवाले से, क्योंकि मेडिकल आपको कहता है आपको एक पिंपल भी है तो आपके एक पिंपल से आपको बहुत सारे पिंपल्स हो सकते हैं बैक्टीरिया के थ्रू। तो आप क्रीम लगाते हो ताकि उसे आप जल्द से जल्द ठीक करो, क्योंकि बहुत से लोगों को बहुत छोटे और बहुत कम पिंपल्स होते हैं, बट बहुत से लोगों को ऐसे पिंपल्स होते हैं जिसमें ब्लैक हेड वाइट हेड्स हो जाते हैं, पस निकलना शुरू हो जाती है, रेडनेस इतनी होती है, सॉइलिंग इतनी होती है, ऐसे ऐसे पिंपल्स स्किन पे पाए जाते हैं जिसकी वजह से इन्फेक्शन फैलता है पूरी स्किन के ऊपर, ऐसा हाल हो जाता है स्किन का। अगरचे आप भी इसको इस्तेमाल करते हो Whitening पर्पस के लिए तो मत कीजिएगा। अगर, अ, अगर आदत लग गई है आपको तो बहुत स्लोली स्लोली करके इसे छोड़ना शुरू करें, क्योंकि मेडिकल क्रीम्स को आप Whitening पर्पस के लिए बिना डॉक्टर के रिकमेंड किए कैसे यूज कर सकते हो। डॉक्टर आपको मेडिकल पर्पस की क्रीम यूज करने के लिए बोलेगा ही नहीं Whitening के लिए, या तो वो आपको कोई टैबलेट रिकमेंड करेगा, मल्टी विटामिन रिकमेंड करेगा, ऐसी चीजें आपको बिल्कुल नहीं रिकमेंड करेगा कि आप बेटनोवेट लगा लो, नहीं। और मैं दूसरी बात करूं, अगर आपको कोई स्किन में एक्जिमा की प्रॉब्लम है, साइरोसिस की प्रॉब्लम है, या फिर आपकी स्किन जल गई है, रैश हो गया है, स्वेलिंग हो गई है, रेडनेस हो गई है, इरिटेशन हो गई, या स्कार्स, स्कार्स वगैरह हो गए, निशानात पड़ गए, तो फिर आप इसको यूज कर सकते हो दो से तीन दिन, और वो भी डॉक्टर के कहने के ऊपर। आप मेरी वीडियो देखकर भी नहीं यूज कर सकते। अगर आपको बहुत कम एक्जिमा लाइक खारिश वगैरह हो रही है हल्की फुल्की, तो आप इसको लगा सकते हो, क्योंकि बात करूं इसकी कंसिस्टेंसी की तो so thick consistency, very thick consistency होती है और अमेजिंग होती है। लाइक डर्मोवेट के मुकाबले में डर्मोवेट का जो कलर होता है वो वाटरी कलर होता है, जैसे सिल्वर कलर, और इसकी कंसिस्टेंसी की बात करें तो ये वाइट होती है, क्रीमिश, और जैसे ही आप इसको लगाते हो तो ये थिक होती है, एकदम एब्जॉर्व हो जाती है, और एब्जॉर्व होने के बाद हल्की सी आपको चिकनी फील होगी क्योंकि ये थिक होती है। और दूसरी बात ये आपके, अ, जो भी जगह होती है खारिश वाली या फिर, अ, आपको एक्जिमा की खारिश की प्रॉब्लम है तो वहाँ सॉफ्ट कर देती है आपकी स्किन को, तो ये, अ, इंस्टेंट के लिए अच्छी है। चूंकि लोग इसके किस लिए यूज़ करते हैं, क्योंकि इससे स्किन क्लीन और ब्राइटन हो जाती है, ग्लो आती है। लेकिन गाइज मेडिकल आपको देता है आपकी स्किन की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, ना कि आपको देता है कि आप अच्छी भली स्किन के ऊपर इसको लगा कर एक नई लेयर लेकर आ जाओ, क्योंकि इसका काम है आपकी स्किन को रिपेयर करके नए सेल्स लेकर आना। तो वो नई स्किन जब आती है आपको लगता है बहुत कलर फेयर हो गया, स्किन साफ हो गई, दाने खत्म हो गए, तो ये बहुत नुकसानदेह है। अगर आपने इसकी आदत लगा ली है तो बहुत बुरा सीन आपने क्रिएट कर दिया है अपनी स्किन के साथ। चेहरा एक ऐसी चीज होती है जो कि सबसे पहले आपकी पर्सनैलिटी को जाहिर करता है, क्योंकि जब भी आप किसी से मिलते हो और बाय फेस मिलते हो तो सबसे पहले फेस से ही एक्सप्रेशन जाने वाला है। तो इसीलिए अपने चेहरे को ख़राब मत करो। बहुत सारी बहुत सारी ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जो आपको अच्छा फ़ायदा दे सकते हैं। काफ़ी प्रोडक्ट्स पे तो मैं रिव्यू भी कर चुकी हूँ, चैनल का मैं आपको बता चुकी हूँ, आप चैनल जाके विजिट कीजिएगा। और दूसरी बात, जो लोग इसको hand whitening के लिए यूज़ करते हैं, फीट Whitening के लिए यूज़ करते हैं, तो hand and feet whitening से रिलेटेड मैंने कुछ फार्मूला क्रीम्स बनाए हैं जिनमें इनका इस्तेमाल नहीं किया है। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हो तो मैं आई बटन लगा रही हूँ और एक और नॉर्मली प्लेलिस्ट लगा रही हूँ, उसमें से जो फार्मूला आपको सूटेबल लगे आप वो हैंड्स एंड फीट्स के लिए बना सकते हो। गाइज आपको नुकसान नहीं देने वाला है जो ये क्रीम आपको नुकसान देगी। अगर आप ये फॉर्मूला क्रीम में लगाते हो तो प्लीज़ मत लगाओ। जो क्रीम मैं आपको सजेस्ट कर रही हूँ आप हैंड एंड फीट्स पे उसको ट्राई करके देखो, आई बटन क्लिक करो और जाकर देखो, डाउनलोड कर लेना या नॉर्मली देख लेना, आप ईजिली उससे फ़ायदा उठा सकते हो। और दूसरी बात मैं आपको बता दूं कि इस तरह की जो क्रीम्स होती है ना, जस्ट ये डॉक्टर रिकमेंड करें ज़्यादा बेटर है, क्योंकि मेडिकल आपको खुद कहता है इस क्रीम की अगर आप रिसर्च भी करोगे आपको पता चल जाएगा छः दिन से ज़्यादा आप इसको यूज़ नहीं कर सकते हो, इससे ज़्यादा तो यूज़ ही नहीं कर सकते हो डॉक्टर भी बोले तो, क्योंकि वो आपको एंटीबायोटिक्स मेडिसिन वगैरह भी देते हैं। अगर आपको ज़्यादा ज़ख्म है तो वो उससे जल्दी से हल हो जाता है, इतनी क्रीम्स आपको लगाने की ज़रूरत नहीं होती। बट हमारे यहाँ जो लोग हैं जो अनएजुकेटेड होते हैं, वो किसी के भी कहने के ऊपर, कोई आपका दोस्त हो गया वो भी अनएजुकेटेड होता है, वो आपको रिकमेंड कर देता है फला बंदे ने फला क्रीम लगाई है और रंग गोरा हो गया, यार हम भी लगाते हैं। और आजकल जिस तरह सोशल मीडिया की दौर है, I think लोग गोरा चिट्टा होना चाहते हैं, तो गोरा चिट्टा होने के लिए अच्छे प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल किया जाए वो ज़्यादा बेटर है, ना कि अपनी स्किन खराब कर लो कुछ टाइम के लिए। तो गाइस बात करूँ इसकी प्राइस की तो ओवरऑल आपको हंड्रेड प्लस में मिलेगी, क्योंकि अब महंगाई बहुत ज़्यादा हो चुकी है। और दूसरी बात ये, जस्ट इसको मेडिकल पर्पस के लिए यूज़ किया जाता है, ना कि ये skin whitening के लिए। आज के बाद आपका डाउट क्लियर हो जाएगा कि मेडिकल ने एक्चुअल में इसको बनाया किस लिए था। मेडिकल ने बनाया इसको आपकी प्रॉब्लम के लिए, मेडिकल आपकी प्रॉब्लम के लिए बनाए, आपके दर्द के लिए बनाए। आप सर दर्द की दवाई पेट दर्द के लिए यूज़ नहीं कर सकते ना, तो वैसे ही ये चीज़ है, ये जस्ट आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन है, ना कि आपके रंग वाइट करने के लिए। तो ये थी आज की वीडियो, I hope आपको अच्छी लगी होगी। गाइस वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करना। और दूसरी बात ये, अगर किसी टॉपिक से रिलेटेड वीडियो बनवाना चाहते हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता देना। बाकी कम्युनिटी गाइडलाइन में भी मैं एक पोस्ट छोड़ देती हूँ जिसके ऊपर मैं दो तीन टॉपिक्स डिसाइड करके आप लोगों से पूछ लेती हूँ, तो जो आपको लगता है जिसके सबसे ज़्यादा वोट्स होते हैं उसी पे वीडियो बनाई जाती है। अगर आप वहाँ पर भी किसी पोस्ट के ऊपर वोट करते हो तो नेक्स्ट टॉपिक हो सकता है आप ही कहो। और वीडियो मैं रिसर्च से बनाती हूँ, कोशिश यही करती हूँ आपको एक बेहतर और अच्छी चीज़ बताऊँ जो कि आपके लिए भी फ़ायदेमंद हो और मुझे भी आप लोग देखने के बाद दुआ दें, ना कि बुरी और भली बातें कहें। और दूसरी बात ये कि डर्मोवेट का रिव्यू डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने वीडियो का लिंक डाला है, जाके देख लीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने मुझे कमेंट किया हुआ था कि डर्मोवेट क्रीम पर भी रिव्यू करें। अच्छा गाइस, ये थी आज की वीडियो। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, बिल्कुल फ्री होता है। लाइक करना भी फ्री होता है, लाइक ज़रूर करना, क्योंकि आप लोग जब लाइक करते हो बहुत खुशी होती है और मुझे अच्छा लगता है और फिर मैं जल्दी वीडियोस बनाने की कोशिश करती हूँ। अब मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छे से टॉपिक के साथ। अल्लाह हाफिज़।